नमस्कार मैं हूँ सुर्भी सिंग और स्वागत है आपका नेक्स नाइन भोजपूरिया चानल में आज हम बात करेंगे पवन और अक्षरा के प्रेम कहानी के बारे में क्यूं इनकी कहानी अधूरी रह गई क्यूं इन दोनों को होना पड़ा एक दूसरे से अलग अक्षरा सिंग और पवन सिंग की लव स्टोरी को कौन नहीं जानता है भोजपूरी स्टार पवन सिंग और अक्षरा सिंग की जोड़ी कभी सिल्वर स्क्रीन पर जबरदस्थ हिट हुआ करती थी रील के साथ पवन और अक्षरा का रियल लाइफ रोमैंस भी चला जब पवन सिंग की शादी हुई तो दोनों का रिष्टा तूट गया अब दोनों की लव स्टोरी गुजरिस जमाना हो चुका है हाल ही में अक्षरा सिंग ने पहली बार पवन को लेकर कही राज खोले हैं उन्होंने बताया कि किस तरह पवन की आँखों में वो खटकने लगी थी आगे हम इस रिपोर्ट में आपको ये जरूर दिखाएंगे कि ऐसा क्या हो गया जो इन दोनों सूपर स्टार की कहानी अधूरी रह गई और ऐसे बाते बताएंगे जो आप नहीं जानते होंगे आगे देखें इस रिपोर्ट में अक्षरा सिंग और पवन सिंग की प्रेम कहानी क्यों रह गई अधूरी क्यों दोनों नहीं बंद पाए शादी के पवित्रबंधन में जी हाँ इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आखिर क्यों इनकी प्रेम कहानी अधूरी रह गई और कहां से शुडू हुई थी इनकी प्रेम कहानी पवन सिंग और अक्षरा सिंग की लव स्टोरी भोजपुरी इंडस्ट्री की कभी ना भूले जाने वाली लव स्टोरी है इनके प्यार के किस्ते तो बच्चो बच्चो को बता है पवन और अक्षरा की लव स्टोरी में दोनों ही हिरो हिरोईन थे लेकिन अब अक्षरा ने प बात का खुलासा भी किया था खेसारी ने कहा था कि अक्षिरा से दूर रहकर में छे महिने तक सो नहीं पाया उसकी आदत सी पढ़ गई थी दिल हर जगह सिर्फ उसे हिट हुंता रहता था अक्षिरा और खेसारी का प्यार परवान चड़ गया था लेकिन तब ही इन दोनों को इनकी गलती का आभास हुआ क्योंकि खेसारी शादी शुदा थे और उनकी एक बेटी भी थी और खेसारी चाहकर भी उनसे शादी नहीं कर सकते थे फिर दोनों ने एक दूसरे से बलकुल अलग हो गये फिर दोनों ने एक साथ काम करना भी बंद कर दिया अक्षिरा सिंग का दिल तूट गया, तो वहीं पवन सिंग का भी दिल तूटा हुआ था, क्योंकि पवन की दूसरी पत्नी नीलम ने आत्म हत्या गर ली थी, पवन बहुत परिशान रहते थे, दोनों ही दुख में थे, वो दोनों साथ में फिल्में भी करते थे, और सेट पे दोनों की बातचीत करने का फैसला ले लिया, पवन ने कई सारे प्रोड्यूसर से, अक्षिरा को अपनी साथ काम देने की, सिफारिस की, पवन के सिफारिस से, अक्षिरा को सत्या जैसे फिल्म में कास्ट कर लिया गया, और इस फिल्म के बाद, अक्षिरा सिंग के करियर ने रफतार पकड़ ल लगी। साथ-साथ काम करना, स्टेश शो करना, गानी की रिकार्डिंग करना, काम के साथ-साथ दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आ गए। इनके प्यार के चर्चे पूरे इंडस्ट्री में होने लगे। खब्रे आने लगी कि दोनों जल्द ही शादी करेंगे। पवन सिंग के दोस्त अक्षिरा सिंग को भावी कहके बुलाने लगे तो वहीं इनका प्यार पवन सिंग के परिवार को अच्छा नहीं लगता था पवन सिंग का परिवार इनके प्यार के खिलाफ था एक दिन इनके बीच ऐसा कुछ हुआ जो इने बरबाद करके चला गया दोनों की प्रेम कहानी पर पुर्न विराम लग गया जीहां पटना के एक होटल में आधी रात को अक्षिरा सिंग और पवन सिंग के बीच किसी बात को लेकर बहस हो गई और उस वक्त पवन सिंग शराब के नशे में थे पवन सिंग ने अक्षिरा सिंग के साथ हाथा पाई की और ये खबर बाहर आ गई इन दोनों के इस गल्टी से इनका रिष्टा बिखर गया दोनों के बीच मन मुटाव चलने लगे प्यार इतना था कि दोनों एक दूसरे को छोड़ भी नहीं सकते थे और हालात ऐसे हो गए थे कि साथ भी नहीं रह सकते थे एक दिन अचानक पवन के परिवार ने पवन की शादी करने का फैसला ले लिया और बल्या की जोती सिंग से शादी रचा दी शादी के बाद पवन सिंग के परिवार ने पवन सिंग को अक्षरा के साथ फिल्मे करने से मना कर दिया और इस तरह इनकी प्रेम कहानी अध्यूरी रह गई मिलकर भी दो दिल मिल नहीं पाए और हालात के शिकार हो गई और इनकी प्रेम कहानी बहुत दर्द भरी रहे तो अभी आपने देखा कि कितना कुछ हुआ है इन दोनों के साथ और क्यूं ये एक दूसरे से हो गए अलग इस कहानी को सुनकर आप भी भावुक हो गए होंगे तो ऐसी ही और खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिलकुल ना भूले